दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Ghar Baithe Online Paise Kaise Bheje. दोस्तों, अगर आप किसी को ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इसमें हम सारे तरीके की बात करेंगे जिससे आप ऑनलाइन पैसे भेज सकते हो किसी को भी। दोस्तों, ऑनलाइन पैसे भेजने का मतलब ये होता है कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से या फिर अपने कंप्यूटर से किसी को भी पैसे भेज सकते हो बगैर बैंक में जाए। तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, ऑनलाइन पैसे भेजने के लिए सबसे पहला जो तरीका है वो है netbanking, यानी कि इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग। इसे आप अपने कंप्यूटर या फिर अपने मोबाइल फ़ोन से ऑपरेट कर सकते हो। तो दोस्तों, अगर आपका किसी भी बैंक में अकाउंट है तो उस बैंक में जाकर आपको netbanking या फिर मोबाइल बैंकिंग का एक फॉर्म है, वो आप मैनेजर से बात करेंगे तो वो आपको फॉर्म देंगे, वो फॉर्म को आपको भर के फिल कर देना है। साथ में आपको एक आईडी और पिन नंबर मिलेगा जिसे आपको अपने मोबाइल फ़ोन में डालना है, तो फिर आपको वहाँ से netbanking की सुविधा आप प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, मोबाइल फ़ोन में आपको जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उसका एप्लीकेशन आता है, वो प्ले स्टोर से अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो प्ले स्टोर से वो एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए और वहाँ पर आपका कस्टमर आईडी और जो पिन आपको मिला था फॉर्म भरते भरने के बाद बैंक से वो आपको डालना है, तो आपकी netbanking एक्टिवेट हो जाती है और आप अपने मोबाइल से ही किसी को भी एनईएफटी या फिर आईएमपीएस के जरिए पैसे भेज सकते हैं। दोस्तों, आपको नहीं पता कि एनईएफटी और आईएमपीएस क्या होता है तो इसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप हमारे चैनल में वीडियो सेक्शन में जाके वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, साथ ही आप लोग मुझे कमेंट करके ये भी बताइए कि आप लोगों का अकाउंट कौन से बैंक में है। तो दोस्तों, पहले तरीके की हमने बात कर ली कि netbanking, जहां से आप ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से आईएमपीएस या फिर एनईएफटी के जरिए किसी को भी पैसे भेज सकते हैं। उसके बाद जो दूसरा तरीका है ऑनलाइन पेमेंट करने का वो है यूपीआई। दोस्तों, भीम यूपीआई के लॉन्च होने के बाद में आप यूपीआई से किसी को भी पैसे भेज सकते हैं। जैसे कि हमारा मोबाइल नंबर होता है वैसे ही आपको यूपीआई आईडी एक दिया होता है, तो उस यूपीआई आईडी से आप किसी के भी आईडी पर या फिर bankaccount में पैसे भेज सकते हैं। ये भी आपको netbanking के साथ मिल सकता है, इसके लिए आपको अपने बैंक से संपर्क करना होगा। उसके बाद दोस्तों Digital wallet. दोस्तों, पेटीएम के आ जाने के बाद बहुत सारी कंपनियां अपना खुद का वॉलेट लेके आ चुकी है, तो उस वॉलेट से भी आप किसी को ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। आप पेटीएम यूज़ करते हैं तो पेटीएम के जरिए कर सकते हैं, फ़ोन पे, गूगल पे और अमेजोन पे, ये सारे Digital wallet है जहां पर आप बैंक से इसमें पैसे डाल सकते हो और उसके बाद इस वॉलेट से किसी के भी अकाउंट में पैसे भेज सकते हैं। हमारे देश में ज़्यादातर लोग पेटीएम और फ़ोन पे का यूज़ करते हैं, लेकिन गूगल पे भी बहुत ही अच्छा और सिक्योर ऑप्शन है अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो। तो दोस्तों, Digital wallet से भी आप किसी के भी अकाउंट में पैसे भेज सकते हैं, वो भी घर बैठे, और वो भी सिर्फ तुरंत पैसे चले जाएंगे। आपको ना ही बैंक जाने की ज़रूरत है, ना ही कोई फॉर्म भरने की ज़रूरत है। अगर आपके पास कोई भी Digital wallet है तो आप उससे पैसे भेज सकते हो।
तो दोस्तों आप लोग कौन सा Digital wallet यूज़ करते हो ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें।